दिन हम लोग ये कह देते हैं कि बस I am done and I am the best technical analyst, उसी दिन मार्केट हमको एक बता देता है कि भाई you are nothing. वहीं से हमारा स्टॉप लॉस हिट होता है, हम फेल होने लगते हैं। जब तक मैं technical analysis करती रहूंगी तब तक Dow Theory के बिना technical analysis मैं तो नहीं कर पाती हूँ, और मैं उसे कैसे रीड करती हूँ, कैसे समझती हूँ, वो मैं आपको अभी बता रही हूँ। Dow Theory क्या होता है? मैंने अभी बताया था कि हम लोग ग्राफ पेपर लेते थे और उस पर ऐसे point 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 close price के हिसाब से बनाते थे और ऐसे लाइन ड्रॉ करते थे। तो Dow Theory भी उसी पे बेस्ड है और उसको हम समझने की कोशिश करते हैं कि what is Dow theory. Charles Dow, father of technical analysis, वहीं से स्टार्ट हुआ, सब उनकी हिस्ट्री जानते हैं। और मैं आपको बताती हूँ कि Dow Theory का कॉन्सेप्ट इतना स्ट्रांग है, इतना स्ट्रांग है कि हम आज तक उसकी वैल्यू देखते हैं। कैसे, मैं आपको बताती हूँ। हम उसको हर टाइम फ्रेम में देख सकते हैं, हम उसको दो कैंडल्स के बीच में भी देखते हैं, और धीरे धीरे जैसे जैसे मैं आगे बढ़ते जाऊंगी ये Dow Theory को हम पकड़ के रखेंगे, Dow Theory नहीं छोड़ेंगे, चाहे वो हम कहीं भी जाएं और लास्ट तक भी जब तक मैं technical analysis करती रहूंगी तब तक Dow Theory के बिना technical analysis मैं तो नहीं कर पाती हूँ। और मैं उसे कैसे रीड करती हूँ, कैसे समझती हूँ, वो मैं आपको अभी बता रही हूँ। तो let us से ये हमने एक ट्रेंड देखा, राइट। अब ये क्या ट्रेंड है? ये हमने जो भी लाइन ड्रॉ की है, ट्रेंड देखा है, तो बेसिकली हम इसको अप ट्रेंड डिफाइन करते हैं, ठीक है। बट इसके अंदर का फीचर क्या है? इसके अंदर का फीचर ये है कि let us से ये लो है, ये भी लो है, इसे बॉटम्स भी बोल सकते हैं और लो भी बोल सकते हैं। ये भी लो है, ये भी लो है, ये भी लो पॉइंट्स है। अगर बॉटम पॉइंट को मैंने लो लिखा है तो टॉप पॉइंट को हम हाई भी लिख सकते हैं। तो ये हाई है, ये भी पॉइंट भी हाई है, ये पॉइंट भी हाई है, ये पॉइंट भी हाई है और ये पॉइंट भी हाई है। तो फिर फ़र्क क्या है इनमें? तो ये वाला जो लो है, क्या ये इस लो से ऊपर है या नीचे है, तो इट इज़ हाई, मतलब ये ऊपर है। हम क्या लिखेंगे, इसके पहले लिखेंगे हायर लो, और फिर ये वाला पॉइंट, ये जो लो है ये इससे हाई है, तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, हायर लो। ये वाला पॉइंट यस हायर लो, ये वाला पॉइंट हायर लो। तो हमने क्या किया, सब लोज को देखा और मार्केट क्या कर रहा है, जो पिछला लो है उससे जो नया लो बन रहा है वो उसके मुकाबले या पिछले लो के मुकाबले ऊपर है। मतलब क्या हुआ, हायर लोज बन रहे हैं, पिछला लो नहीं तोड़ रहा है। ये टर्म आपने मार्केट में बहुत बार सुना होगा कि कल का लो नहीं तोड़ा, पिछला लो नहीं तोड़ा, स्विंग लो नहीं तोड़ा। तो ये इस टाइप से हम ये देख रहे हैं कि ये एक लो पॉइंट बने हैं और इनको अगर मेंटेन किया जा रहा है या ये अगर नया लो बना रहे हैं तो इट इज़ हायर लो। अब हाइस को देखते हैं तो हाई, अब ये सेकेंड पॉइंट ऑफ हाई क्या है, फर्स्ट पॉइंट से हाई है, तो हम लिखेंगे हायर हाई, ये यस हायर हाई, ये यस हायर हाई, ये यस हायर हाई। मतलब मार्केट किस फॉर्मेशन में है, हम कहते हैं market is in the formation of higher highs and higher lows. मतलब क्या हुआ कि जो पिछला हाई है उससे ऊपर जा चुका है, उसको तोड़ दिया है, तो हम क्या बोलते हैं, प्रीवियस कैंडल का हाई तोड़ा, प्रीवियस स्विंग का हाई तोड़ा। तो ये हम जो बात करते हैं मार्केट की लैंग्वेज में कि प्रीवियस हाई क्रॉस किया, प्रीवियस लो नहीं तोड़ा, और ऐसा कंटिन्यू सीरीज चलता रहा, तो हम क्या कहते हैं कि market is making higher highs and higher lows. तो जब मार्केट इस फॉर्मेशन में चलता है तो क्या हम कहते हैं कि ये फॉर्मेशन जो है ये अप ट्रेंड का फॉर्मेशन है, जहाँ पे मार्केट कंटिन्यू हाई पे हाई बनाए जा रहा है बट लो नहीं तोड़ रहा है, पिछला लो नहीं तोड़ रहा है। इसी तरह से हम मार्केट में ये टर्मिनोलॉजी बहुत बार सुनते हैं, तो आज ये आपको समझ में भी आ गया होगा।
अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो I am sure आप मार्केट्स में सक्सेसफुली ट्रेड करना चाहते हो। अलग अलग टाइप के कैंडलस्टिक और चार्ट पैटर्न समझना बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि यही पैटर्न्स आपको सही एंट्री और एग्जिट लेने में हेल्प करेंगे।
Jyoti Budhia ma'am ने Upsurge dot club के technical analysis course में chart patterns, indicators, trend lines और स्टॉक सिलेक्शन जैसे कई important topics in detail cover किए हैं। According to our 10,000 plus learners, ये आपके ट्रेडिंग जर्नी को फास्ट ट्रैक करने में काफी हेल्पफुल हो सकता है। तो आज ही डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पे क्लिक कीजिए और technical analysis सीखिए। Now let's get back to the video.
अब इसी के कंटिन्यूएशन में हम एक और चीज़ देखते हैं कि let us से मार्केट यहाँ से टर्न ले लिया और लो बनाया। अब यहाँ पे दो तरीके के लो बन सकते हैं, एक तो लोअर लो, जी बिल्कुल, और दूसरा यहाँ से मार्केट ऐसे जाके और फिर ऐसे बना ले। दोनों चीज़ पॉसिबल है, मतलब या तो ये यहाँ से ऐसे बना ले और या फिर ये ऐसे जाके ऐसे बना ले। अब ये जो बनाया है इसने क्या बनाया है, हाई तो बनाया है, लेकिन पिछले हाई से हायर है या लोअर है, मतलब पिछले हाई से ऊपर है या नीचे है? नहीं, नीचे है ना, तो मैं यहाँ पे लोअर हाई बोलूँगी। तो क्या हुआ, मार्केट ने एक लोअर हाई बना दिया। अब लोअर हाई का इंडिकेशन क्या होता है कि शायद मार्केट अब करेक्ट कर ले। क्यों? कि यहाँ पे आके मार्केट प्राइस मीन स्टॉक का प्राइस थक गया है, तो उसे एक करेक्शन की ज़रूरत है, या वो कंसोलिडेट होके साइडवेज हो जाएगा, बट उसको अब थोड़ा सा थकान महसूस हो रही है, तो यहाँ पे वो अपना डायरेक्शन थोड़ा चेंज करता है और नया हाई बनाने की ताकत नहीं रखता है। ओके, तो अब इसने लो ये बनाया है, ये क्या हुआ, इस लो, ये जो लो था ये हायर लो था, इसके कंपैरिजन में ये लोअर लो बन गया, राइट। तो अब ये कौन सा फॉर्मेशन ले रहा है, ये फॉर्मेशन ले रहा है, तो जितने भी हाइज बन रहे हैं वो सारे लोअर हाइज बन रहे हैं, राइट। पहले हाई लिखेंगे फिर एल लिखेंगे, एक बार ऐसे लिखिए फिर आदत शुरू हो जाएगी, तो लोअर हाई बाद में तो लिखने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सिर्फ आपकी आंखें ट्रेंड होनी चाहिए ये देखने के लिए कि पिछला लो तोड़ा है कि नहीं तोड़ा है, पिछला हाई तोड़ा है कि नहीं तोड़ा है, ट्रेंड कौन सा है, अप ट्रेंड है कि डाउन ट्रेंड है, फटाफट समझ में आ जाता है, सिर्फ प्रैक्टिस चाहिए। मैं तो इतने सालों से कर ही रही हूँ प्रैक्टिस, इसीलिए मैं देखते ही समझ जाती हूँ एक्सपर्ट रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखने को आज भी मिलता है। जब भी चार्ट्स के पास बैठती हूँ, आज भी कभी-कभी ऐसा लगता है कि ये पॉइंट तो मेरे से छूट गया, ये कैसे छूट गया, अरे ये तो कुछ नया पॉइंट मिला मुझे। ऐसी बातें रोज़ सामने आती है। तो मैं कैसे कह दूँ कि इस दुनिया में कोई भी अगर ये कहे कि मैं एक्सपर्ट हो गया, अभी मुझे बस I am full and final technical analyst, तो फिर मुश्किल है, बिकॉज मार्केट रोज़ सिखाता है। और जिस दिन हम लोग ये कह देते हैं कि बस I am done and I am the best technical analyst, उसी दिन मार्केट हमको बता देता है कि भाई यू आर नथिंग। वहीं से हमारा स्टॉप लॉस हिट होता है, हम फेल होने लगते हैं। तो इसलिए प्रैक्टिस कभी ना छोड़ें। वैसे ही ये लो है तो हम इसमें हायर लो लिखेंगे, बट ये जो लो है ये लोअर लो बन गया, ये सारे लोअर लो बनते जा रहे हैं। मतलब मार्केट कौन से ट्रेंड में जा रहा है? मार्केट डाउन ट्रेंड में जा रहा है। तो क्या हम ऐसा कह सकते हैं मार्केट ने ट्रेंड चेंज कर दिया? तो ये जो चीज़ होती है इसे हम कहते हैं Dow Theory. तो Dow Theory जो है वो higher highs, higher lows, lower highs, lower lows, ये चार के कॉम्बिनेशन से बनता है। इसे हम लाइन चार्ट में भी देख सकते हैं, कैंडल चार्ट में भी देख सकते हैं। तो पहले हम इसे लाइन चार्ट में देखेंगे। तो फ्रेंड्स ये हमारा लाइन चार्ट है और इस चार्ट में अब वैसे तो बिल्कुल क्लियर दिखाई दे रहा है, लेकिन लेटर से हम फिर भी एक चीज़ नोट करते हैं। ये हाई है, ये हाई है, हाई है, हाई, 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 ये छोटे छोटे पॉइंट्स इसे हम हाई बोल सकते हैं, फिर भी चलो लिख देते हैं हाई। यहाँ तक हमने लिखा। अब ये हो गया हायर हाई, ये एक बीच का हाई है, इसको हम लोअर हाई लिख देंगे। उसके बाद हाई। अब इसमें क्या डिफरेंस है मैं आपको समझाती हूँ, इसे भी रीड करते हैं हम इसी तरीके से। हायर हाई, यहाँ पे बीच में भी एक हाई बना है, छोटा सा लाइन चार्ट में दिख रहा है, और इसको हम लोअर हाई बोल सकते हैं। फिर हायर हाई, बट इनमें क्या फ़र्क है वो मैं आपको बताती हूँ। हायर हाई, उसके बाद ये लो, हायर लो बना है, ये लो नहीं तोड़ा, लोअर हाई बना दिया लेकिन लो नहीं तोड़ा और वहीं से घूम गया, फिर हायर लो बनाया, फिर हायर लो बनाया। यहाँ पे फिर इसने लोअर हाई जो हम बनाए थे उसके बाद देखिए इसने लो नहीं तोड़ा और हायर लो बनाया, हायर लो, और यहाँ पे जब लोअर लो बनाने के बाद, उसके बाद अगर मैं यहाँ पे एक ऐसे लाइन बनाऊँ तो जैसे ही ये ब्रेक हुआ ऊपर चला गया और ऊपर जाके फिर से हाई बनाया, फिर ये लोअर हाई है, बट ये जो लो है इसका ये हायर लो है, ये भी हायर लो लिखूंगी कंपेयर टू दिस, यहाँ पे भी हायर लो। अब यहाँ पे क्या हुआ है, ये पर्टिकुलर पॉइंट पे ये सब अपने हायर हाई, तो हम कह सकते हैं पूरा ओवरऑल अप ट्रेंड में है, तो हम यहाँ पे भी हायर हाई लिख देंगे, यहाँ पे भी हायर हाई लिख देंगे और यहाँ पे हम लोअर हाई लिखेंगे। देखिए बाकी सब जगह जहाँ मैंने लोअर हाई लिखा उसके बाद जो लो था वो हाई था, मतलब उसने पिछला लो नहीं तोड़ा, पिछला लो नहीं तोड़ा। यहाँ पहला एक कंडीशन है जहाँ पे इसने पिछला लो तोड़ दिया और लोअर लो बनाया, मतलब ट्रेंड चेंज का इंडिकेशन है। फिर ये भी लोअर हाई है और ये लोअर लो, लोअर हाई, और अब ये छोटे ट्रेंड्स अलग हैं। और यहाँ पे फिर भी अगर मान लो मैं इसको लो लिखती हूँ और हायर लो लिखती हूँ तो ये क्या है, ये लोअर हाई है, इसने ट्रेंड रिवर्स नहीं किया अभी तक। फिर lower low, lower high, lower low, lower low, lower high, तो पूरा ट्रेंड डाउन ट्रेंड। इस तरह से हमें एक पूरा आइडिया मिल जाता है कि लाइन चार्ट में हम इसे कैसे देख रहे हैं। बस लाइन चार्ट में एक चीज़ ध्यान रखनी है कि ये क्लोज टू क्लोज पकड़ता है, हाई और लो को नहीं पकड़ता। अब सेम चीज़ हम कैंडल स्टिक्स में इसको बनाने की कोशिश करते हैं, क्योंकि जब हम कैंडल स्टिक्स के चार्ट स्टडी करेंगे तो हमें तो उसी के हिसाब से समझना पड़ेगा ना। जैसा मैंने आपसे कहा था कि कैंडल स्टिक्स के चार्ट्स बहुत पॉपुलर हैं, तो हम कैंडल स्टिक्स के चार्ट्स पे इसे देखें। सेम चीज़ हम कैंडल स्टिक के चार्ट्स पे देखते हैं। ये है कैंडल स्टिक चार्ट। क्या मैं लो से ऐसे हाई ले जा सकती हूँ? ये सारे पॉइंट्स को क्या मैं इसी तरीके से बना सकती हूँ? बस फ़र्क ये रहेगा यहाँ पे मैं हाई और लो का यूज़ कर रही हूँ। वहाँ पर क्या था, लाइन चार्ट में मैं सिर्फ क्लोज टू क्लोज का यूज़ कर रही थी। और ये देखिए यहाँ पर हम ये चीज़ देख रहे हैं। तो अगर मैं कैंडल स्टिक्स का अगर यूज़ करती हूँ तो यहाँ पे एक छोटा सा हमें मिला है, ये इतना इंटरनल मारा है, लेकिन कैंडल स्टिक है इसलिए इतना पता नहीं चलता है, तो वी कैन इग्नोर इट। इसने लो तोड़ा, हाई जो भी है। अब ये दो कैंडल के बीच में जब हम कैंडल स्टिक स्टडी करेंगे तब हम इनको स्टडी करेंगे कि हम कैंडल्स के हिसाब से इनको कैसे देखें कि ये पिछला लो तोड़ा है कि नहीं तोड़ा है एंड ऑल दैट। तो ये हो गया वापस उसी तरह से low, higher low, higher low, higher low, अब ये हायर लो, हायर लो। तो इसमें जब मैं हाई और लो एग्जैक्टली पकड़ती हूँ, क्लोज टू क्लोज नहीं देखती हूँ, तो मुझे थोड़ी और क्लैरिटी मिल जाती है। ये high, higher high, higher high, higher high, higher high, तो बस यही छोटा सा एक फ़र्क है। और फिर बाद में ये देखिए वापस हम ये बनाते हैं, इसने हायर हाई नहीं बनाया, नीचे दिया, फिर देखिए हाउ ब्यूटीफुल, ये है Dow Theory. तो मार्केट पूरा डाउन ट्रेंड, फिर उसके बाद वापस थोड़ा ऊपर नीचे, इस तरह से हम इसे देखते हैं। Higher high, higher low, lower low, lower low, lower low, lower low, lower low, higher, lower high, lower high, lower high, lower high, lower high. तो इस तरह से जब हम कैंडल स्टिक्स पे भी देखते हैं तो हम बनाकर देख सकते हैं पहले, और अगर हम डायरेक्ट चार्ट पे बनाना चाहें तो चार्ट पे भी हम यूज़ कर सकते हैं। ऐसी क्या बात है, यहाँ पे ये ड्राइंग है, इस ड्राइंग को हम यूज़ करेंगे और लेटर से हमने यहाँ से लेके यहाँ तक एक लाइन बना ली, फिर दूसरी लाइन यहाँ से यहाँ बना ली, फिर तीसरी लाइन ऐसे बना के हम इस तरह से इसको स्टडी कर सकते हैं। तो वही पैटर्न करीब बन गया हमारा, higher lows, high, lower high, lower lows, ये सब बन गया ना। एज इट इज़ हम स्टडी कर सकते हैं।
यहाँ पे बना सकते हैं हम। तो क्या है, ये वाला जो है ये कौन सा टूल है, ब्रश करके एक टूल है, उससे उसको हम यूज़ करते हैं। तो फ्रेंड्स ये है Dow Theory, जहाँ पे हम देखते हैं कि ये पिछला हाई तोड़ता है कि नहीं तोड़ता है, पिछला लो तोड़ता है कि नहीं तोड़ता है। इससे हमें एक अप ट्रेंड का डायरेक्शन मिलता है, डाउन ट्रेंड का डायरेक्शन मिलता है। मिस्टर चार्ल्स डाउ वो टाइम पे ये लॉन्ग टर्म के लिए होता था, नॉट फॉर शॉर्ट टर्म। तो आज तो क्या है, हम इसे छोटे टाइम फ्रेम में भी देख सकते हैं, बड़े टाइम फ्रेम में भी देख सकते हैं, लेकिन वो टाइम पे ये बड़े टाइम फ्रेम्स पे ही देखा जाता था।